साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel big जोश में। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो साथियों, आज की इस क्लास में हमारा टॉपिक है भारत के प्रमुख नृत्य, त्यौहार, मेला एवं महोत्सव। तो साथियों, आप कोई भी एग्जाम देने जाते होंगे तो देखते होंगे इस टॉपिक से सभी एग्जाम में दो से तीन प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए वीडियो आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दिए गए सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, सरहुल पर्व का संबंध किस राज्य से है? तो सरहुल पर्व का संबंध झारखंड राज्य से है। किस राज्य से है? झारखंड राज्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मा पर्व का संबंध किस राज्य से है? कर्मा पर्व का संबंध जो है कि बिहार एवं झारखंड दोनों राज्यों से है। देखिए, यदि ऑप्शन में झारखंड आ जाए या फिर बिहार आ जाए तो ऑप्शन झारखंड भी होगा और बिहार भी होगा। यदि दोनों आता है तो ऑप्शन दोनों होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो लावड़ी जो है कि महाराष्ट्र राज्य का लोक नृत्य है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिद्दा किस राज्य का लोक नृत्य है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो गिद्दा जो है कि पंजाब राज्य का लोक नृत्य है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरीमाला मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो सबरीमाला मेला जो है कि केरल राज्य में आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामनगरिया मेला का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो रामनगरिया मेला का आयोजन जो है कि उत्तर प्रदेश राज्य के फर्रुखाबाद में किया जाता है। उत्तर प्रदेश राज्य के कहाँ पे? फर्रुखाबाद में। कौन सा मेला? रामनगरिया मेला। तो साथियों, क्वेश्चन का लेवल आपको देख के पता चला होगा कि दिए गए सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। तो आपका कोई भी एग्जाम हो तो मात्र एग्जाम से पहले इस रिवीजन क्लास को देख के चले जाएंगे तो आपका दो से तीन नंबर कन्फर्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कुंभ मेला के चार स्थानों में से एक नहीं है? तो कौन सा नहीं है? उज्जैन में भी मेला लगता है कुंभ का, प्रयागराज में भी लगता है और हरिद्वार में भी लगता है, लेकिन वाराणसी में जो है कि कुंभ का मेला जो है कि नहीं लगता है, इसलिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात का माधवपुर मेला किसकी याद में मनाया जाता है? तो गुजरात का माधवपुर मेला जो है कि भगवान कृष्ण और रुक्मिणी की याद में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार SSC के एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिल मुनि का मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो कपिल मुनि का मेला जो है कि राजस्थान राज्य में आयोजित किया जाता है। कब? कार्तिक पूर्णिमा पर। तो ये भी याद रखिएगा कि कपिल मुनि मेला जो है कि राजस्थान राज्य में आयोजित किया जाता है और कार्तिक पूर्णिमा पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरिहर मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो हरिहर मेला का आयोजन जो है कि बिहार राज्य में किया जाता है। कहाँ पे? बिहार राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो ज्वालामुखी मेले का आयोजन जो है कि हिमाचल प्रदेश राज्य में किया जाता है। एक पॉइंट और याद रखिएगा कि मिंजर मेला जो कि यहाँ का सबसे लोकप्रिय मेला है। कौन सा मेला? मिंजर मेला। तो मिंजर मेला जो है कि हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय मेला हो जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मेले को पत्थर मार मेला के नाम से भी जाना जाता है? तो देवी धुरा बगवाल मेला को। किसको? देवी धुरा बगवाल मेला को जो है कि पत्थर मार मेले के नाम से भी जाना जाता है। ये SSC का फेवरेट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उगादी पर्व किस राज्य में मनाया जाता है? तो उगादी पर्व जो है कि सभी राज्यों में, कर्नाटक में भी, आंध्र प्रदेश में भी और तेलंगाना में भी, तो इन तीनों राज्यों में मनाया जाता है। इसलिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कि सभी राज्यों में उगादी पर्व जो है कि इन सभी राज्यों में मनाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध राजगीर मलमास मेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो विश्व प्रसिद्ध राजगीर मलमास मेला जो है कि बिहार राज्य में मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी SSC में कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला प्रकाश स्तंभ उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि यह भारत का पहला प्रकाश स्तंभ उत्सव है। तो यह किस राज्य में मनाया गया है? गोवा में, याद रखिएगा गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरेला पर्व किस राज्य में मनाया जाता है? तो हरेला पर्व जो है कि उत्तराखंड राज्य में मनाया जाता है। किस राज्य में? उत्तराखंड राज्य में, याद रखिएगा ये भी SSC का फेवरेट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और शायद आप सभी को पता होगा कि कुचिपुड़ी नृत्य का संबंध जो है कि आंध्र प्रदेश राज्य से है। किससे? आंध्र प्रदेश राज्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकिया नाट कहाँ का नृत्य है? तो अंकिया नाट जो है कि असम का नृत्य है। किसका? असम का नृत्य है अंकिया नाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक देव नृत्य है? कौन सा नृत्य है? एक देव नृत्य है। तो कौन सा? कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी एक जो है कि देव नृत्य है और ये भी SSC के एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो साथियों वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न नृत्य शैलियों में से किसका उद्गम पूर्वी भारत से है? तो किसका उद्गम पूर्वी भारत से है? मणिपुरी। किसकी? मणिपुरी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईद उल जुहा किसकी याद में मनाया जाता है? तो ईद उल जुहा जो है कि हजरत इब्राहिम की याद में मनाया जाता है। किसकी याद में? हजरत इब्राहिम की याद में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंबावती देवी किस प्रकार के नृत्य के लिए सुविख्यात हैं? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, SSC में कई बार पूछा जा चुका है कि बिंबावती देवी जो है कि किस नृत्य के लिए सुविख्यात हैं। तो किस नृत्य के लिए? मणिपुरी। किस नृत्य के लिए? मणिपुरी नृत्य के लिए, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगोली भारत के किस क्षेत्र का प्रमुख लोक कला शैली है? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि प्रमुख लोक कला शैली है किस राज्य की? जो है कि महाराष्ट्र की। कहाँ की? महाराष्ट्र की, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंबुवाची मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो अंबुवाची मेले का आयोजन जो है कि असम राज्य में किया जाता है। किस राज्य में? असम राज्य में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाली तृतीय नामक उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो बाली तृतीय नामक उत्सव जो कि ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। किस राज्य में? ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमिस नामक फेस्टिवल किस स्थान पर मनाया जाता है? तो हेमिस नामक फेस्टिवल जो है कि कहाँ मनाया जाता है? फरीदाबाद में। कहाँ पे? फरीदाबाद में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। ऊँट का प्रसिद्ध व्यापार निम्न में से किस वार्षिक से संबंधित है? तो किस वार्षिक से संबंधित है? पुष्कर मेला से। किससे? पुष्कर मेला से, याद रखिएगा, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोहाग बिहू निम्न में से किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो बोहाग बिहू जो कि निम्न में से किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो किस राज्य का? असम का। बोहाग बिहू जो कि कहाँ का है? असम का है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंबाला नामक त्यौहार किस राज्य से संबंधित है? तो कंबाला नामक त्यौहार जो है कि कर्नाटक राज्य से संबंधित है। किस राज्य से? कर्नाटक राज्य से संबंधित है। कंबाला नामक त्यौहार किस राज्य से संबंधित है? देखिए दो बार रिपीट हो चुका है, इसलिए इसका भी राइट आंसर कर्नाटक हो जाएगा। तो साथियों ये रहे आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट तीस भारत के प्रमुख उत्सव, मेले एवं महोत्सव, जिससे आप सभी के एग्जाम में हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो I hope आप सभी लोग को सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ आए होंगे और लर्न हो गए होंगे। तो वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।